हेलो फ्रेंट्स जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि मेरी एंजल फिश काफी विमार चल रही है और पता नहीं क्यों कुछ दिनों से बहुत ही हेविली ब्रीथ कर रही थी और एक्वरियम में नीचे जाकर बैट गई थी और लोगों से मतलब एक्वरियम में छिप छिप करे रही थी जल्दी जो है उपर नहीं आ रही थी दाना पानी भी नहीं खा रही थी तो मैंने कई लोगों से इस पर राई भी पूछी तो कई लोगों का रेस्पॉंस अच्छा नहीं रहा और लोगों ने कहा कि जायद इंजल फिशर्स का एंड ऐसे ही होता है बट मुझे समझ में नहीं आई क्योंकि मेरी करी वन एड़ फियर से मैंने इसको पाला है और मेरी बहुत ही प्यारी एंजल तो मैंने होपस नहीं खोए और मैं इस पर लगा रहा और मैंने दो चीज़े की और जबकि आज आप देख सकते हैं इस वीडियो में की 10 दिन बा हो थेवी ले रही हो और अगर वो लोगों से छिप रही है या कटी-कटी रह रही है तो दो चीज़ आपको हमेशा करनी है पहली चीज़ आपको करनी है कि जो एक्वेरियम है उसका पानी चेंज कर दीजिए पूरा बानी नहीं एराउंड 30-40% वाटर चेंज कर दीजिए य तो मुझे लग रहा है शायद इसी शौक के चलते मेरी एंजल फिश जो है थोड़ी डरी-डरी सी थी लेकिन जबसे मैंने जो है कुछ दिनों तक वेट किया रेगुलर इसको मुल्टर करता रहा वाटर चेंज किया टेंपरेचर मैंने देखा तो मेरे एक्वेरियम का केर दिया कुछ दिनों तक मैं इसको सुबह दो तीन घंटे तक इसको वाच करता है कि मेरी बहुत ही अच्छी और प्यारी फिश थी और मैं इसे खोना नहीं चाहता था और गुड़ निउसे की अब ये बाकी मचलियों से फिर मेंगल होगी है ठीक ठाक है तो जब भी आपक अगर ऐसा कुछ होता है तो फस्तिंग की आप जो है यह द्यान रखेगा कि कभी फिश इंट्रड्यूस करें तो थोड़ी अपनी फिश को पहले जो है देख लिए अपने फिश का मेंटल स्टेटिस देख कर ही उसमें नहीं मचलिया डाली और अगर देखिए कि एंगल पूछ सकते हैं थेंक यू